हाई फ्रेंड्स मैं हूँ रेनुका रेनुका सीविंग ट्रेनर में आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको बताने वाले हो बर्नेट सीव एंड गो वन मशिन में गैदरिंग कैसे किया जाता है यह जो फूट आप देख पा रहे हो यह गैदरिंग फूट है यह स्पेशल फूट है यह मशिन के साथ में आती नहीं है हमें पर्चेस करनी पड़ती है अभी मैं आपको इसका यूज कैसा करना है वो बताने वाले हो सबसे पहले हमें त्रेडिंग कर लेना है मैंने पहले से यापे त्रेडिंग कर रखा है यापे त्रेड टेंशन है इसे हमें 9 पर रखना है 9 नमबर सेलेट करना है stitch length हमें 4 number select करना है और यहापे straight stitch select करना है यहापे आप उस्कुरू देख पा रहे हो इसे खोल कर यह foot attach करना है foot attach हो चुका है अब यह मैं आपको कपड़े पे ग्यादरिंग कैसे करना है बता देती हूँ यह foot जो है इसके नीचे हमें कपड़ा रखना है अभी ग्यादरिंग करके बता देती हूँ चलिए start करते हैं यह हमारा ग्यादरिंग बनकर रेडी है यह देखे ग्यादरिंग कितने अच्छे से बना हुआ है और आप भी गर पे जरू ट्राइ कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेर कीजिए जिनों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जली से कर दीजिए तैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो